नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई कविता में जिसे jayshankar prasad ने लिखा है और इसका नाम है aansu और इसका प्रकाशन वर्ष है 1915। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। इस करुणा कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती, क्यों हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती। मानस सागर के तट पर क्यों लोल लहर की घातें, कल कल ध्वनि से हैं करती कुछ विस्मृत बीती बातें। आती है शून्य क्षितिज से क्यों लौट प्रतिध्वनि मेरी, टकराती बिलखाती सी पगली सी देती फेरी। क्यों व्यथित व्योम गंगा सी छिटका कर दोनों छोरे, चेतना तरंगिनी मेरी लेती है मृदुल हिलोरे। बस गई एक बस्ती है स्मृतियों की इसी हृदय में, नक्षत्र लोक फैला है जैसे इस नील निलय में। ये सब स्फुलिंग है मेरी इस ज्वालामयी जलन के, कुछ शेष चिन्ह हैं केवल मेरे उस महामिलन के। शीतल ज्वाला जलती है ईंधन होता दृग जल का, यह व्यर्थ सांस चल चल कर करती है काम अनिल का। वाडव ज्वाला सोती थी इस प्रणय सिंधु के तल में, प्यासी मछली सी आंखें थी विकल रूप के जल में। बुलबुले सिंधु के फूटे नक्षत्र मालिका टूटी, नभमुक्त कुंतला धरणी दिखलाई देती लूटी।
छिल छिल कर छाले फोड़े, मल मल कर मृदुल चरण से, घुल घुल कर वह रह जाते आंसू करुणा के कण से। इस विकल वेदना को ले किसने सुख को ललकारा, वह एक अबोध अकिंचन बेसुध चैतन्य हमारा। अभिलाषाओं की करवट फिर सुप्त व्यथा का जगना, सुख का सपना हो जाना, भीगी पलकों का लगना।